स्टूडेंट आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग करेंगे गुप्त वंश से रिलेटेड जो MCQ हैं एग्जाम में पूछे गए रिपीटेडली बार बार, आज वो हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो में। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन में लिखा है गुप्त वंश का संस्थापक कौन था। आपको बताना है गुप्त वंश का संस्थापक कौन था। आपके option, option A Samudragupta, option B है चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन सी स्कंदगुप्त और ऑप्शन डी है कुमार गुप्त। आपको बताना है गुप्त वंश का संस्थापक कौन था। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो option number B, option number B Chandragupta प्रथम जो थे गुप्त वंश के संस्थापक थे। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है चंद्रगुप्त प्रथम को किस उपाधि से विभूषित किया गया था। चंद्रगुप्त प्रथम को किस उपाधि से विभूषित किया गया था। आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए महाराजा धीराज, ऑप्शन बी है परमेश्वर, ऑप्शन सी है चक्रवर्ती और ऑप्शन डी है सम्राट। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए महाराजा धीराज। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा हुआ है गुप्त वंश का स्वर्ण युग किसके शासनकाल में माना जाता है। गुप्त वंश साम्राज्य का स्वर्ण युग किसके शासनकाल में माना जाता है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है कुमार गुप्त और ऑप्शन डी है स्कंदगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त द्वितीय। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा है समुद्रगुप्त को किस नाम से भी जाना जाता है। समुद्रगुप्त को किस नाम से भी जाना जाता है। आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए भारतीय नेपोलियन, ऑप्शन बी है देवपुत्र, ऑप्शन सी है चक्रवर्ती और ऑप्शन डी है परमेश्वर। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए भारतीय नेपोलियन एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा हुआ है प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था। प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था। आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए है समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त द्वितीय और ऑप्शन डी है कुमार गुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा है गुप्त साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी। गुप्त साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी। आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए पाटलिपुत्र, ऑप्शन बी है उज्जैन, ऑप्शन सी है प्रयाग और ऑप्शन डी है ताम्रलिप्त लिपित। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए पाटलिपुत्र एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन लिखा है, किस गुप्त शासन शासक ने समुद्रगुप्त के बाद शासन किया? किस गुप्त शासक ने समुद्रगुप्त के बाद शासन किया? आपके option, option A Kumaragupta, option B है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी स्कंदगुप्त और ऑप्शन डी है विष्णुगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त द्वितीय एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है, गुप्त वंश के सिक्कों पर किस देवी का चित्र पाया जाता है? गुप्त वंश के सिक्कों पर किस देवी का चित्र पाया जाता है? आपके option, option A Lakshmi, option B है दुर्गा, ऑप्शन सी है सरस्वती और ऑप्शन डी है पार्वती। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए लक्ष्मी एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा हुआ है, <clears throat> कौन सा गुप्त शासक संगीत और कला का संरक्षक था? कौन सा गुप्त शासक संगीत और कला का संरक्षक था? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन सी है कुमारगुप्त और ऑप्शन डी है विष्णुगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए समुद्रगुप्त एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में लिखा हुआ है, समुद्रगुप्त का इलाहाबाद शिलालेख किसने लिखा था? समुद्रगुप्त का इलाहाबाद शिलालेख किसने लिखा था? आपके option, option A Kalidas, option B Harisena, option C है वराहमिहिर और ऑप्शन डी है बाणभट्ट। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हरिषेण एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा है, गुप्त वंश का कौन सा शासक सबसे पहले विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया? गुप्त वंश का कौन सा शासक सबसे पहले विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए समुद्र चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त द्वितीय और ऑप्शन डी है स्कंदगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में लिखा हुआ है, नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किस गुप्त शासक ने कराया था? नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किस गुप्त शासक ने कराया था? आपके ऑप्शन है, option A Kumaragupta, option B है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है स्कंदगुप्त और ऑप्शन डी है विष्णुगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए कुमारगुप्त एकदम सही जवाब हो जाएगा।
अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन थर्टीन लिखा हुआ है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन सा प्रसिद्ध कवि था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन सा प्रसिद्ध कवि था? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है भवभूति, ऑप्शन बी है कालिदास, ऑप्शन सी है तुलसीदास और ऑप्शन डी है माघ। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी कालिदास एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में लिखा, ह्वेन सांग ने किस गुप्त शासक का वर्णन किया है? ह्वेन सांग ने किस गुप्त शासक का वर्णन किया है? आपके ऑप्शन है, option A Samudragupta, option B है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है स्कंदगुप्त और ऑप्शन डी है कुमार गुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी स्कंदगुप्त एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में लिखा है, प्रसिद्ध इलाहाबाद स्तंभ का पर किस गुप्त सम्राट का लेख है? प्रसिद्ध इलाहाबाद स्तंभ पर किस गुप्त सम्राट का लेख है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त द्वितीय और ऑप्शन डी है कुमार गुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए समुद्रगुप्त एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में लिखा है, समुद्रगुप्त ने कितने राजाओं को पराजित किया था? समुद्रगुप्त ने कितने राजाओं को पराजित किया था? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है दस, ऑप्शन बी है पंद्रह, ऑप्शन सी है नौ और ऑप्शन डी है बारह। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी बारह एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन लिखा, गुप्त वंश के शासकों की भाषा कौन सी थी? गुप्त वंश के शासकों की भाषा कौन सी थी? आपके ऑप्शन है, option A Hindi, option B है संस्कृत, ऑप्शन सी है पाली और ऑप्शन डी है तमिल। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी संस्कृत एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन लिखा है, गुप्त काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था? गुप्त काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन था? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए है तक्षशिला, ऑप्शन बी है नालंदा, ऑप्शन सी है उज्जैन और ऑप्शन डी है वाराणसी। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी नालंदा एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में लिखा है, किस गुप्त शासक को शाकाद्वीप सदी उपाधि से विभूषित किया गया था? किस गुप्त शासक को शाकाद्वीप सदी उपाधि से विभूषित किया गया था? आपके option, option A Samudragupta, option B है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है कुमारगुप्त और ऑप्शन डी है स्कंदगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त द्वितीय एकदम सही जवाब हो जाएगा।
अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में लिखा है गुप्त काल में किस कला का उन्नति हुई? गुप्त काल में किस कला की उन्नति हुई? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए चित्रकला, ऑप्शन बी स्थापत्य कला, ऑप्शन सी संगीत और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में लिखा है गुप्त काल का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा था? गुप्त काल का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए है कामसूत्र, ऑप्शन बी अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी है मृगकटिक, ऑप्शन डी है पंचतंत्र। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए कामसूत्र एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में लिखा है चंद्रगुप्त का नाम, चंद्रगुप्त नाम का शासक किस वंश से जुड़ा था? चंद्रगुप्त नाम का शासक किस वंश से जुड़ा था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए मौर्य वंश, ऑप्शन बी है गुप्त वंश, ऑप्शन सी है सातवाहन वंश, ऑप्शन डी है कुषाण वंश। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी गुप्त वंश एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में लिखा है किसके शासनकाल में हूणों ने भारत पर आक्रमण किया? किसके शासनकाल में हूणों ने भारत पर आक्रमण किया? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है कुमारगुप्त और ऑप्शन डी स्कंदगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी स्कंदगुप्त एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में लिखा हुआ है इलाहाबाद शिलालेख में समुद्रगुप्त की तुलना किससे की गई है? इलाहाबाद शिलालेख में समुद्रगुप्त की तुलना किससे की गई है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए है अशोक, ऑप्शन बी है अकबर, ऑप्शन सी है नेपोलियन और ऑप्शन डी है शिवाजी। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी नेपोलियन एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में लिखा है समुद्रगुप्त ने कितने देशों पर विजयी प्राप्त की थी? समुद्रगुप्त ने कितने देशों पर विजय प्राप्त की थी? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए है बारह, ऑप्शन बी है चौदह, ऑप्शन सी है इक्कीस और ऑप्शन डी है बत्तीस। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी इक्कीस एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में लिखा है गुप्त साम्राज्य का पतन किस कारण हुआ? गुप्त साम्राज्य का पतन किस कारण हुआ? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए हूणों का आक्रमण, ऑप्शन बी आर्थिक संकट, ऑप्शन सी आंतरिक संघर्ष और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में लिखा है गुप्त वंश के किस शासक का शासनकाल सबसे अधिक माना जाता है? गुप्त वंश के किस शासक का शासनकाल सबसे अधिक माना जाता है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए चंद्रगुप्त प्रथम, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त द्वितीय और ऑप्शन डी है स्कंदगुप्त। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय एकदम सही जवाब हो जाएगा।
अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी एट में लिखा है, समुद्रगुप्त को विजेता सम्राट किसके कारण कहा जाता है? समुद्रगुप्त को विजेता सम्राट किसके कारण कहा जाता है? आपके ऑप्शन, ऑप्शन ए प्रशासन, ऑप्शन बी सांस्कृतिक उन्नति, ऑप्शन सी सैन्य अभियान और ऑप्शन डी है व्यापार। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी सैन्य अभियान एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में लिखा है, गुप्तकालीन नालंदा विश्वविद्यालय का प्रमुख विषय क्या था? गुप्तकालीन नालंदा विश्वविद्यालय का प्रमुख विषय क्या था? आपके ऑप्शन है, option A Ayurveda, option C B है धर्मशास्त्र, ऑप्शन सी है वेद और ऑप्शन डी है बौद्ध धर्म। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी बौद्ध धर्म एकदम सही जवाब हो जाएगा। अब लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी और इस वीडियो का यह लास्ट क्वेश्चन है। इसमें लिखा हुआ है, गुप्त काल में किस मुद्रा का प्रचलन था? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए रुपया, ऑप्शन बी है कौड़ी, ऑप्शन सी है स्वर्ण मुद्रा और ऑप्शन डी है असरफी। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी स्वर्ण मुद्रा एकदम सही जवाब हो जाएगा। तो इसी के साथ ये थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हुए जो रिलेटेड थे गुप्त वंश से। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।